हे एवरीवन, welcome back. मैं निमिषा। तो आज मैं Kerala Style Egg Curry की वीडियो लेके आई हूँ। चपाती, नान या पराठे के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं। तो आज मैं मैगी का Coconut Milk Powder आता है तो उससे मैं बनाने वाली हूँ। तो एकदम सिंपल और इंस्टेंट बन जाता है। तो चलिए झटपट हमारे आज की रेसिपी की तरफ हम चलते हैं। तो कोकोनट को हमें ग्रेट करना नहीं है, मिल्क निकालना नहीं है, कुछ भी झंझट नहीं है, फटाफट ही हमारा को Egg Curry रेडी कर लेते हैं। सबसे पहले तो मैंने कढ़ाई रख ली है, कढ़ाई में तेल डाल दिया है। तेल गर्म हो जाए उसके बाद राई ऐड कर लेंगे। राई चटक जाए उसके बाद मैंने मैंने दो ओनियन को स्लाइस में लंबे में चॉप करके रख लिया है। उसके बाद दो हरी मिर्ची को भी चॉप करके रख लिया है। तो उन सारी चीज़ को हम ऐड कर लेते हैं। और सात से आठ में लहसुन और दो इंच जितना मैंने अदरक को मैंने क्रश करके रख लिया है। तो उन सारी चीज़ को हमें इसके अंदर ऐड कर लेते हैं और उसके अंदर स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे। इन सारी चीज़ को हमें सौते कर लेना है। जब तक अच्छे से ब्राउन ना हो जाए तब तक हम इसे सौते करते रहेंगे। तो हाई फ्लेम पे रख लीजिएगा। उसके बाद में इसे मिक्स करते रहेंगे और इस तरह से फैला देंगे ताकि हमारा ऑनियन अच्छे से जल्दी पक जाए इसके लिए। तभी ये अच्छे से हो चुका है। तो इसके बाद में हम इसके अंदर दो सॉरी एक टमाटर को मैंने चॉप करके रख लिया था तो उसे भी मैंने इसके अंदर ऐड कर लिया है और उसे भी मिक्स कर देंगे ताकि हमारा टमाटर जल्दी पक जाए और जल्दी गल जाए। तो उसे हम ढक देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पे रख लेते हैं ताकि जल्दी पक जाए। तब तक हमारा Coconut Milk का पाउडर है ना मैगी का, तो उसे मिक्स करके रख लेंगे। तो इस एक बाउल में मैंने डेढ़ टेबल स्पून मैंने ले लिया है और इसके अंदर हमें आधा कप हमें पानी ऐड कर लेना है। तो इन सारी चीज़ को मैं अच्छे से मिक्स करके रख लेते हैं। तो इसे एक साइड में रख लेते हैं। तो है ना एकदम झटपट और एकदम सिंपल और एकदम क्रीमी क्रीमी टेस्ट आएगा, बहुत ही मज़ा आएगा आपको खाने के लिए। तो बातों बातों में हमारा टमाटर भी गल चुका है। तो इसके अंदर मसाला ऐड कर लेंगे। मसाला कोई भी टेंशन नहीं है, जो हमारे घर पे है उसी वही मसाला मैं इसके अंदर ऐड करने वाली हूँ। तो ये टमाटर हमारा गल चुका है, तब इसके अंदर मसाला में ऐड कर लेते हैं। तो इसके अंदर मैंने आधा टीस्पून जितना मैंने हल्दी पाउडर ऐड कर लेते हैं हम इसके अंदर, और फिर एक टीस्पून जितना मैंने लाल मिर्ची पाउडर तीखी वाली आती है ना वो मैंने ऐड कर लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिएगा। एक टीस्पून मैंने धनिया पाउडर ऐड कर लिया है। इन सारी चीज़ को मिक्स कर लेते हैं और मीडियम फ्लेम पर रखिएगा ताकि हमारा मसाला जले नहीं इसके लिए। तो इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड कर लेते हैं ताकि हमारा मसाला जल्दी कुक हो जाए इसके लिए। तो आप देख सकते हैं हमारा मसाला अच्छे से भुनने लगा है और तेल सेपरेट होने लगा है। तब इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे कि अभी थोड़ा ऐड करेंगे ताकि हमारा मसाला कुक हो जाए इसके लिए, क्योंकि ग्रेवी के लिए अभी और हम पानी हमें ऐड करना पड़ेगा। तो इसमें थोड़ा सा तेल सेपरेट हो तब तक हम वेट कर लेते हैं। मीडियम फ्लेम पे रख लीजिएगा। तब आप देख सकते हैं हमारा मसाला अच्छे से कुक हो चुका है। तब इसके अंदर हमें ग्रेवी के हिसाब से पानी ऐड करिए ऐड कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है, मीडियम थिकनेस रखनी है, बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं रखनी है हमें, तो खाने में मज़ा नहीं आएगा। तो ये अच्छे से बॉयल हो जाए उसके बाद में हमें चार एग को इसके अंदर ऐड कर लेते हैं। तो इसे भी मिक्स कर लेंगे और एकदम बॉयल आ जाए तभी तब तक हम वेट कर लेते हैं।
तो इसे थोड़ी देर के लिए हम ढक के पका लेते हैं। जैसे पाँच मिनट के लिए हम पका लेंगे हाई फ्लेम पे रख के, ताकि हमारी ग्रेवी ग्रेवी एकदम थिक हो जाए इसके लिए। बहुत ज़्यादा हमें फ्लोई जैसा रखना नहीं है, मीडियम थिकनेस में ही रखना है। तो आप देख सकते हैं अभी थोड़ा सा और मैं थिक करूँगी इसको। उसके बाद में हम Coconut Milk को ऐड करेंगे। तब तक हम इसके अंदर गरम मसाला ऐड कर लेते हैं। मेरा होममेड गरम मसाला है, इसलिए मैंने आधा टीस्पून ऐड कर लिया। आप बाहर का ले रहे हैं तो एक टीस्पून ऐड कर लीजिएगा। गरम मसाला, होममेड गरम मसाला कैसे बनाते हैं इसकी वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर लिया है। बहुत ही बढ़िया गरम मसाला है, आप ज़रूर मेरी वीडियो पे, मेरे चैनल पे सर्च कीजिएगा, एकदम बढ़िया है, आप घर पे ज़रूर ट्राई करके देखना। तो आप देख सकते हैं मैंने Coconut Milk आता है उसे भी जो मिक्स करके रखा था ना उसे भी मैंने इसके अंदर ऐड कर लिया है, ग्रेवी थिक हो जाए उसके बाद में ही हमें ऐड करना है, तभी इसका एकदम बढ़िया बॉयल आ जाए, तब तक हम इसका वेट कर लेंगे। तो है ना एकदम सिंपल एकदम टेस्टी करिए। अगर आप गार्निशिंग के लिए ऊपर से हरा धनिया ऐड करना चाहते हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं। तो हमारा एकदम simple Kerala style egg curry ready हो चुका है सर्व करने के लिए। आपको आज मेरी रेसिपीज़ अच्छे लग रहे हैं तो लाइक कीजिएगा और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। और जो भी नए फ्रेंड्स जुड़े हैं अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा। तो उम्मीद करती है आज का वीडियो आप सभी को अच्छा लगा और नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं। तब तक के लिए bye friends, thanks for watching and take care.